Hello friends, welcome back to my channel pikey piyush. दोस्तों, बात कर लेते हैं Uttarakhand के लिए। बिना टाइम वेस्ट किए हुए travel guidelines for Uttarakhand December six पे हैं हम आज। लेटेस्ट गाइडलाइंस जो भी हैं मैं आपके सामने अभी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। Uttarakhand अगर आप जाते हैं तो Uttarakhand के लिए आरटीपीसीआर की मैंडेट रिक्वायरमेंट फिर से आ गई है। So if in case you are entering Uttarakhand, 72 hours से लेस की नेगेटिव आरटीपीसीआर रिपोर्ट आपको चाहिए। और, अ, अगर आप जा रहे हैं तो just ensure you have the report with you. 72 hours is calculated from the swab collection time. Just ensure that whenever you are travelling to Uttarakhand, जो भी आपकी आरटीपीसीआर है उसको इस तरह से प्लान कीजिए कि जब भी आप जा रहे हैं उससे स्वैब कलेक्शन टाइम से जब भी आप Uttarakhand पहुंचते हैं उसके अंदर अंदर हो, 72 आवर्स के अंदर, एक्सपायर नहीं होना चाहिए। So just ensure that from wherever you are coming to Uttarakhand, just follow these guidelines. साथ में, अ, आपको वहाँ पे पोर्टल जो, अ, उनका स्मार्ट सिटी dehradun पोर्टल है वहाँ पे भी आपको रजिस्टर करना है। तो just ensure whenever you are going to Uttarakhand, RTPCR negative test report 72 hours से कम की from the swab collection time ये। और सेकंड चीज़ जो है वो आपको स्मार्ट सिटी dehradun पोर्टल पे रजिस्टर करना है और, uh, that is it. उसके अलावा आपके पास बहुत ही बेसिक रिक्वायरमेंट है, जैसे आपके पास होना चाहिए आरोग्य सेतु ऐप और नॉर्मल covid गाइडलाइंस। इसके अलावा कोई भी नहीं है। छोटा सा वीडियो मैं बनाता हूँ, ज़्यादा इधर उधर मैं करता नहीं हूँ बात, क्लियर बात सीधी सीधी। ये आपको रिक्वायरमेंट है। 2 साल से कम बच्चों के लिए कोई नेगेटिव आरटीपीसीआर रिपोर्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है। 2 साल से बड़े अगर हैं तो उनको सबको आरटीपीसीआर की रिक्वायरमेंट है। सो जस्ट इंश्योर जब भी आप जा रहे हैं तो you have the negative, uh, covid report with you. और, uh, अपना साथ में अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हैं तो अपने दोनों सर्टिफिकेट्स ज़रूर लेके जाइए। ये मैं एक पर्सनल सजेशन देता हूँ सबको। So just carry this along. और ये होना भी चाहिए, जब आप वैक्सीनेटेड हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मोस्ट ऑफ these scenarios में शायद आपको फिर कहीं होटल में या कहीं भी अगर आप जाते हैं तो आप वो भी आप अपना दिखा सकते हैं। Uh, that is it guys. Thank you so much for watching this video. Take care and, uh, stay blessed. Bye bye.